हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में मैं आपको प्लाजो में मियानी कैसे लगाई जाती है और मियानी का कटिंग कैसे किया जाता है, मैं आज आपको दोनों चीज़ बताऊंगी। ये मैंने आसन की कटिंग की है। मियानी में आसन लगाने के लिए इस आसन की कटिंग गहराई को हम ज़्यादा नहीं करते, थोड़ी हल्की गहराई करते हैं, जिससे हमारी हमारी मियानी अच्छे से लग जाए। अब जैसे ही हमारा कपड़ा है, इसमें से मैं मियानी कट करूँगी। ये कपड़ा है, ये ऐसे डबल है, तो इसमें से हम इस तरह से बनाएंगे ऐसे, क्योंकि ये थोड़ा रेब वाली कटती है, इसको इस तरह से करेंगे। चौड़ाई आप अपने अनुसार ले सकते हो, आपको कितनी चौड़ी मियानी डालनी है और कितनी छोटी या लंबी डालनी है। अब हम यहाँ से इसकी इस तरह से ऐसे लाइन बना देंगे और इस साइड से हम ऐसे गोलाई करेंगे। इसकी कटिंग हम इस तरह से करेंगे, इधर से थोड़ी गहराई लेंगे जो हमारा बीच आएगा सेंटर में, और इसको इस तरह से कटिंग कर देंगे। अब हम इसकी ऐसे कटिंग कर देंगे इसकी, और फिर जैसे मैंने ये इस तरह से कपड़े को ऐसे तिरछा मोड़ लगा था, इसको भी हम ऐसे कट कर देंगे ऐसे। ये हमारा मियानी कट के का कटिंग तैयार हो गया। अब हम इसको प्लाजो पर लगाएंगे। प्लाजो में हम ऐसे लगाएंगे। सबसे पहले हम जैसे आसन है, एक आसन को इस तरह से लेंगे ऐसे, और इसको इसमें ऐसे लगाएंगे। जो पतले वाला हिस्सा है वो ऊपर लगेगा और जो नीचे से चौड़े वाला वो ऐसे लगेगा। इसमें हम इस तरह से सिलाई कर देंगे ऐसे, यहाँ से यहाँ तक। और जब भी हम मियानी लगाएंगे तो हम नीचे की साइड से शुरू करेंगे और ऊपर की साइड को लगाएंगे। जैसे मैंने ये सिलाई, मैंने ऊपर वाली भी ऐसे कन्नी मोड़ के दूसरी सिलाई भी लगा दी। हम एक तरफ की सेट हो गई। अब हम दूसरी तरफ भी ऐसे लगाएंगे। दूसरे वाला जो आसन है उसको लेंगे। देखो ये आसन का कोना ले लिया, इसको हम इस साइड से लगाएंगे ऐसे, और ऐसे लगाने के बाद इसमें हम पूरे ऊपर तक सिलाई लगा देंगे, ऊपर आसन तक सिलाई लगा देंगे। और फिर जैसे मैंने इसकी कन्नी मोड़ी है, इस तरह से ही अंदर को लगा के जैसे हम आसन की कन्नी मोड़ते हैं ऐसे ही हम सिलाई मार देंगे। और दूसरे पांचे में भी हम इस तरह से ही मियानी लगाएंगे। देखो दूसरी साइड भी मैंने सिलाई लगा के ऊपर तक की और इसकी कन्नी बना दी। ये हमारी एक तरफ का हिस्सा तैयार हो गया। और ऐसे ही हम दूसरे पीस में भी ये मियानी लगा के और इस तरह से ही सिलाई लगा देंगे।
अब देखो जैसे मैंने दोनों तरफ़ की मियानी जोड़ के इसको तैयार कर लिया। अब हम जब बीच की सिलाई लगाएँगे तो बीच की सिलाई ऐसे लगाएँगे, दोनों जोड़ इस तरह से मिलाएँगे ऐसे, और इस साइड का भी, और ऐसे जोड़ मिला के तब सिलाई लगाएँगे ऐसे ऐसे थोड़ी गोलाई लेकर तब सिलाई लगाएँगे इस तरह से। क्योंकि अगर हमारे जोड़ ऊपर नीचे हो गए तो हमारी जो ये आसन है इसमें मतलब थोड़ा टेढ़ापन आ जाता है, उससे हमारी ये मियानी भी खिंचने लगती है। ये इसलिए डालते हैं क्योंकि जिसका आसन छोटा पड़ता है या थोड़ा मतलब बीच में से प्लाजो चटने लगता है तो ये मियानी डालने के बाद ना तो आसन टाइट रहता है और न ही ये ऊपर नीचे चढ़ता है। इससे ढिलाई बीच में लूजिंग आ जाती है और उससे हमारी फिटिंग बहुत अच्छी हो जाती है। ऐसे ये हमारी पैंट वगैरह में, प्लाजो में, पैंट में और सलवार में भी बहुत सी इसको ऐसे डलवाती है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो हम आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए।